हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग Cooling system के बारे में पढ़ेंगे। This is the session 5 of class 10th। तो Cooling system, इस सेशन में हम लोग various types of cooling system जो कि व्हीकल में इंजन के टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए यूज़ किए जाते हैं, उन कूलिंग सिस्टम्स के बारे में हम पढ़ेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, ये एक डायग्राम इमेज आप लोगों को दिखाई गई है जिसमें कि various components of the cooling system दिखाया गया है एंड थ्रू दी एरोज बताया गया है कि किस तरीके से जो कूलेंट है या एयर है, ठीक है, वो किस डायरेक्शन में फ्लो करती है, कूलेंट कहाँ से कहाँ मूव करता है। ये सब चीज़ें आप लोगों को इस इमेज में बताई गई हैं जो कि हम आगे डिस्कस भी करेंगे। सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं वेरियस मेथड्स ऑफ कूलिंग, ठीक है। हिंदी में यदि हम बात करेंगे, we will be studying in Hindi, तो शीतलन की विधियाँ, ठीक है, कूलिंग की जो मेथड्स हैं। So various types of cooling methods are used. The first one is वायु शीतलन, एयर कूलिंग, ठीक है। अब एयर कूलिंग का जो मेन प्रिंसिपल है वो क्या है कि वायु धारा को उस गर्म धातु की सतह पर लगातार प्रवाहित किया जाता है जिससे ताप को हटाना है, ठीक है। Continuous air flow is maintained on the surface from where we have to remove the temperature, ठीक है। जिस सरफेस से हमें टेम्परेचर को हटाना है वहाँ से, ठीक है, उस पर हम कंटिन्यूसली एयर फ्लो बनाए रखते हैं। ताप का विसरण निम्नलिखित कारकों पर निर्भर करता है। जो डिसिपेशन ऑफ हीट है वो किन फैक्टर्स पे डिपेंड करती है कि कितनी हीट डिसिपेट होगी। नंबर वन, धातु का सतह क्षेत्र जो वायु के संपर्क में आता है, ठीक है, surface area of the metal which comes in contact with the air. Secondly, वायु की मात्रा का प्रवाह दर, ठीक है, rate of flow of air. तीसरा हो गया गर्म सतह और वायु के बीच तापमान का अंतर, temperature difference between the hot surface and air. Air और हॉट सरफेस के बीच में जो टेम्परेचर का डिफरेंस है वो कितना है, इस चीज़ पर भी डिपेंड करेगा कि कितना जो रेट है, कितनी तेज़ी से जो डिसिपेशन ऑफ हीट है, that process will go on. Fourth है इंजन के लिए प्रयोग की गई धातु की चालकता। अब कंडक्टिंग की जो how much good conductor the metal is, ठीक है, इस चीज़ पे भी वो चीज़ डिपेंड करेगी कि कितनी तेज़ आपकी डिसिपेशन ऑफ हीट होती है। तांबा, ठीक है, एल्यूमिनियम और मिश्र इस्पात इस प्रयोग से बेहतर ऊष्मीय चालकता के कारण ताप हस्तांतरण में सुधार आता है। ठीक है, तो जो ये मेटल्स आप लोगों को बताए गए हैं, एल्यूमिनियम एटसेट्रा, ठीक है, ये सभी they are the good conductors और they help in the dissipation of heat. Okay, next आ जाती है वाटर कूलिंग। तो जैसा कि आप लोगों को नेम से ही पता लग रहा है, जल शीतलन। तो इसमें क्या होता है that engine cylinder is covered with some water passages. ठीक है, जल शीतलन में जो इंजन सिलेंडर है जल आवरण से घिरे रहते हैं, जिसमें शीतलन जल प्रवाहित होता रहता है। ठीक है, that in that water passage जो वाटर है दैट फ्लोज। ताप का प्रवाह सिलेंडर दीवारों से शीत जल को होता है तथा जल विकिरक को जाता है, जहाँ जल अपने ताप का हस्तांतरण बाहरी वायु को कर देता है। अब जो सिलेंडर है वो सिलेंडर वॉल्स के कांटेक्ट में होते हुए जो सिलेंडर पैसेज बने हुए हैं, वाटर पैसेज बने हैं सिलेंडर में, ठीक है, इंजन सिलेंडर में, उससे होते हुए जाता है तो हीट एब्जॉर्ब कर लेता है। ठीक है, and then that hot water goes to radiator, जो विकिरक लिखा है, ठीक है, that goes to radiator and in the radiator it transfers it its heat to radiator and then ultimately to air. ठीक है, बाहरी वायु को दे देता है। जल शीतलन प्रणाली के दो प्रकार होते हैं, ठीक है, it is also of two type, thermosiphon प्रणाली, ठीक है, एंड पंप परिसंचन प्रणाली। एक थर्मोसाइफन प्रणाली होती है और दूसरी pump operated system. Okay, thermosiphon system and pump operated system. आधुनिक ऑटोमोबाइल में पंप परिसंचरण प्रणाली का प्रयोग किया जाता है क्योंकि इस प्रणाली में जो रेडिएटर का आकार है, ठीक है, वो काफ़ी छोटा होता है और शीतलन भी तीव्रता से प्रवाहित होता है। तो जो मेनली आजकल हम यूज़ करते हैं that is pump operated system. क्यों? बिकॉज इसकी वजह से क्या है, the radiator size is lower in this case as compare to thermosiphon system. ठीक है, थर्मोसाइफन सिस्टम के कंपैरिजन में जो रेडिएटर का साइज है that becomes, uh, smaller. Okay, and जो कूलेंट है वो भी हमारा स्पीड से मूव करता है। ओके, तो ये आप लोग जैसे इमेज देख रहे हैं, कि Cooling system है, ठीक है, उसके बताया है कि कैसे कैसे जो वाटर है वो फ्लो करता है रेडिएटर से, ठीक है, इंजन, इंजन में जो वाटर पैसेजेस हैं उससे, एंड देन ऊपर थर्मोस्टेट वाल्व के होते हुए वापस रेडिएटर में आ जाएगा। नेक्स्ट आ जाती है प्रेशर सील्ड कूलिंग, ठीक है, सील बंद शीतलन। अब हम लोगों को पता है कि जो वाटर है उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो हायर प्रेशर पे बढ़ जाता है, उच्च दबाव पर जो जल का क्वथनांक है वो बढ़ जाता है। दैट्स फलस्वरूप शीतलक और रेडिएटर के भार में कमी लाई जा सकती है। तो अगर हम किसी भी जो Cooling system है उसमें जो प्रेशर है, ठीक है, वो बढ़ा देते हैं तो जो अंदर कूलेंट होगा, मान लीजिए वाटर है, ठीक है, तो उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो इंक्रीज हो जाएगा, मीन्स उसकी हीट एब्जॉर्ब करने की कैपेसिटी इंक्रीज हो जाएगी। तो अल्टीमेटली हम लोग क्या कर सकते हैं, रेडिएटर और कूलेंट का जो मास है उसमें कमी लाई जा सकती है। इंजन उच्च परिचालन तापमान के कारण ऊष्मीय क्षमता में बढ़ोतरी होती है, मैं बता चुका हूं आपको, ठीक है। दबाव में लगभग 10 किलो न्यूटन प्रति वर्ग मीटर की बढ़ोतरी से क्वथनांक 2.5 डिग्री तक बढ़ जाता है। तो अगर हम 10 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, ठीक है, इतना यदि हम प्रेशर इंक्रीज करते हैं तो जो बॉइलिंग पॉइंट है वो 2.5 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाता है। ये चीज़ ध्यान देने वाली है कि ऐसा नहीं है कि आप बढ़ाते रहेंगे तो ये बढ़ता जाएगा, ठीक है, it is within a limit, एक लिमिट के अंदर, ठीक है। 10 किलो न्यूटन पर मीटर स्क्वायर यदि हम प्रेशर इंक्रीज करते हैं देन जो हमारा बॉइलिंग पॉइंट है that will increase up to 2.5 degree Celsius, ठीक है। तो इस तरीके से हम हाई प्रेशर जो हमारा सिस्टम है उसको यूज़ कर सकते हैं एंड इससे हमारे जो, अ, कूलेंट मास है, रेडिएटर मास है, उसमें हम कमी ला सकते हैं। रेडिएटर के साथ इस प्रकार से जोड़ा जाता है कि इंजन के तापमान में बढ़ोतरी होने पर इसे अतिरिक्त ठंडा पानी प्राप्त हो सकता है तो शीतलन पानी का तापमान बढ़ जाए। जब शीतलन पानी ठंडा हो जाता है तो पानी का आयतन कम हो जाता है, अतः ठंडा पानी टंकी से वापस रेडिएटर को आ जाता है। सामान्यतः टंकी पारदर्शी प्लास्टिक की बनी होती है ताकि इसमें शीतलक के स्तर को देखा जा सके। तो ये आप लोगों को बताया गया है कि जो ओवरफ्लो टैंक हमारा यूज़ किया जाता है वो क्यों यूज़ किया जाता है, ठीक है, ताकि if there is excess pressure inbuilt हो रहा है तो जो ओवरफ्लो टैंक है उसमें जो हमारा कूलेंट है वो चला जाता है और प्रेशर को रिलीज़ कर देता है, ठीक है ना। और अगर बहुत ही गर्म पानी उस पर आ रहा है, ठीक है, वॉल्यूम कम हो जाए वहाँ पे, तो वो वापस वहाँ से रेडिएटर को जो पानी है, कूल वाटर है, ठीक है, वो आ जाता है। दबाव सीलबंद शीतलन प्रणाली के लाभ क्या है, इसमें शीतलन की कोई हानि नहीं होती है। अब आ जाते हैं various components of the cooling system, कि जो Cooling system है उसके वेरियस कंपोनेंट्स क्या हैं, ठीक है। तो जैसे कि आप इमेज में देख सकते हैं, द फर्स्ट वन रेडिएट, ठीक है, रेडिएटर, रेडिएटर के साथ आप लोग देख सकते हैं पीछे फैन लगा हुआ है, कूलिंग फैन, ठीक है। उसके बाद जितनी भी पाइप्स लगी होती हैं, हॉस पाइप्स, ठीक है, lower hose pipe, upper hose pipe, ठीक है, ओके। देन पंप का यूज़ किया जाता है, ओके, पंप का यूज़ किया जाता है। फिर आप देख सकते हैं, ठीक है, वाटर जैकेट्स होते हैं जो कि इंजन में होते हैं, ठीक है, वाटर जैकेट्स हैं इंजन में है। फिर एक बाईपास रास्ता होता है जो कि हीटर कोर के लिए जाता है, हीटर कोर का हीटर फैन होता है। देन मेन इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है थर्मोस्टेट वॉल्व, ठीक है, थर्मोस्टेट वॉल्व लगी होती है, ओके। और जो तो ये सब जो मेन कंपोनेंट्स हैं वो हैं, ठीक है। प्रेशर कैप है, आप देख सकते हैं रेडिएटर के ऊपर, रेडिएटर कैप जिसको बोलते हैं, ठीक है। सो अब काम कैसे करता है Cooling system, Cooling system काम कैसे करता है, ठीक है, शीतलन प्रणाली कैसे काम करती है, तो आप देख सकते हैं। इसको एक बार मैं रीड आउट भी कर लेता हूँ और साथ साथ आपको समझाता हूँ कि शीतलन प्रणाली इंजन ब्लॉक और सिलेंडर हेड के मार्गों द्वारा तरल शीतलक को प्रेषित का कार्य करती है। तो शीतलन प्रणाली से क्या है, जो कूलेंट है, ठीक है, रेडिएटर के लोअर टैंक से इंजन के जो वाटर जैकेट्स हैं, ठीक है, कूलेंट जैकेट्स हैं, उसमें जो कूलेंट को भेजती है। कूलेंट जब इस रास्ते से जाता है, when it passes through that passage, ठीक है, it absorbs heat from the cylinder wall. Cylinder wall से वो जो एक्सेस हीट है उसको एब्जॉर्ब करता है। वो तब तक अंदर ही रोटेट करता रहता है till it acquire some minimum temperature, ठीक है, उसको वहीं रोके रखने के लिए लगी होती है वहां पे थर्मोस्टेट वॉल्व, ओके। तो thermostat valve will not allow coolant to leave the engine block, ठीक है, जो इंजन ब्लॉक के अंदर पैसेज है उसको लीव नहीं करने देती है till it acquire some minimum temperature. तो तब तक वो एब्जॉर्ब करता रहेगा वहाँ पे and it start, it keeps moving in the bypass valve, जो आपका बाईपास रास्ता बना होता है which goes to the heater core. जब भी आप एसी यूज़ करते हैं एटसेट्रा, तो it comes through that heater core, उसके थ्रू उसको बाईपास करवा देते करते हैं तब तक। ओके, और जब कूलेंट मिनिमम टेम्परेचर एक्वायर कर लेता है, after that the thermostat valves get opened up and the coolant comes back to the radiator upper tank. और फिर रेडिएटर की अपर टैंक से लोअर टैंक में जाते हुए फिन्स के थ्रू जाता है और जो अपनी हीट है वो फिन्स को ट्रांसफ़र कर देता है, ठीक है। एंड जो एयर है, एटमॉस्फेरिक एयर है, वो जो फिन्स के सरफेस पे, जो हमारे रेडिएटर्स के फिन्स हैं उनके सरफेस के ब्लो करती हैं, उसके कांटेक्ट में आती हैं जो, और जो टेम्परेचर है उसको डिसिपेट कर देती हैं। So this is the total process which has been given in this chapter. तो आप लोगों को ये चीज़ ध्यान देनी है। ओके, सो इस चैप्टर में जो हम लोगों ने पढ़ा है, हम लोगों ने मेनली तीन टाइप के जो Cooling system है वो पढ़े हैं। दैट इज़ एयर कूलिंग। तो एयर कूलिंग का प्रिंसिपल क्या है और जो कूलिंग रेट है उसको कौन सी डिसिपेशन ऑफ हीट की जो, अ, किन चीज़ों पे निर्भर करती है, वो बातें आपको ध्यान में रखनी है। Then water cooling, water cooling कैसे यूज़ की जाती है, and then pressure sealed cooling, pressure sealed cooling का क्या काम है। उसके बाद components of the cooling system, ये आप सभी लोगों को पता होने चाहिए। और लास्टली आपको पता होना चाहिए कि how a cooling system works. तो इस चीज़ के लिए आप लोग जो आप लोगों को रेफरेंस वीडियो, अ, भी आप और एक्स्ट्रा देख सकते हैं। ओके, तो बाकी पूरा जो प्रोसेस है वो यहाँ पे आप लोगों को बताया गया है। इस इमेज में भी आप लोगों को जो पूरा प्रोसेस है वो दिखाया गया है कि how cooling system works. Okay, यहाँ आप देख सकते हैं कि कैसे Cooling system वर्क करता है। So this was all about today's lecture. Thank you.